लास्ट वीडियो में हमने देखा था फंडामेंटल्स आफ इमेल मार्केटिंग इस वीडियो में देखेगे प्लानिंग और इमेल स्ट्राटेजी हर एक स्ट्राटेजी इसको प्लान करना बहुत ज़रूरी है अगर हम पूरी मार्केटिंग जो कर रहे डिजिटल मार्केटिं करें उसके strategy building के लिए हम इतना पूरा एक chapter हमने पढ़ाए तो आप समझ सकते हो कि हर वो marketing का campaign जो आप execute करोगे उसके प्लानिंग लगेगा तो सेम अगर हम भी email marketing देख रहे तो उसके वीचे भी strategy लगेगी क्या से हमें start करना है क्या चीज़े हमारे पास पहले होनी चाहिए क्या क्या चीज़े send जब हम email करें उससे पहले हमें gather करनी है और उसको effective बनाना है फिर अगर हम send करेंगे तो हमें better result मिलेगा for example हम हमारी routine life के अंदर planning को कितने importance देते कि हम कहीं पर गुमने चाहिए उससे पहले planning करते तो उसी तरीके से किसी भी marketing campaign काम start करेंगे उससे पहले planning बहुत ज़रूरी है तो आया देखते कि email strategies को किस तरीके से plan up करना है सबसे पहले email marketing की quality उसके content क्या चीज़े होनी चाहिए कैसे उसको effective बनाना है और most सारी चीज़े हम previous वीडियो के अंदर देख चुके हम already समझ चुके है कि email marketing कितने important चीज़े उसका जो success ratio है हम कितना अपने business को आगे ले जा सकते है तो हम actually उसको बनाये और उसके लिए proceed करें हम एक live campaign बना के उससे पहले कुछ चीज़े होती है जिसको आपको tick कर देना पड़ता है कि check करना पड़ता है कि वह perfect है या नहीं है और अगर आप फिर जाओगे तो गलती होने के chances कम रहे है और email marketing को और successful बना सकते हो for example first of all you need a customer list मैं अगर बात करूँ तो normally old marketing में होता था कि हम customer list को buy करते थे और उस पे irrelevant email send करते थे जो मैंने previous video में बताया था कि वो spam folder को capture करते थे और वो spam में जाके किरते थे जिससे purpose customers resolve नहीं होता था तो आपको सबसे बहले अपने customer की list चाहिए तो आप कैसे ले सकते हो आपको अपने customer की list पहले हांसिल करने के लिए बहुत सारे ऐसे तरीके apply करने पड़ेगे for example उन तरीकों कि अगर मैं बात करूँ तो हम जो customer की जो subscriber की list होगी वो कैसे acquisition कर पाएगे for example आर बार हर एक वीडियो के पीछे बोला जाता है कि subscribe उस पर आप subscribe करोगे तो फिर जब भी नया वीडियो जाएगा तो आपको details मिलेगी for example e-commerce की site पे बहुत साही जगह पर अलग अलग तरीके से user से detail करवाई जाती है और वह detail को follow करते हो फिर बात में आपको बहुत सारे mails भी मिलते है कुछ आप relevant समझते हो कुछ irrelevant होते है उसको ignore करते हो so बहुत साही जगह से email ले सकते है customer का for example at the registration on website जब हम registration करवाते है जब हम lead generation pages बनाते है उसके जरीए भी हम email subscribe कर सकते है email exchange for coupon suppose मैं कोई coupon प्रवाइड कर रहा हूँ और उसके सामने मैं उनको उनको बोल रहा हू इसे social media के through relate generate करवा सकते है और वहां से भी email ID को acquire कर सकते है उसका बता है before downloading had free services for example जब मैं कोई song download करने के लिए जाता हूँ या फिर किसी site पर कोई मुझे free cheese downloading में available की जाते है तो वो मुझे एक छोड़ा से registration करवाते है जाबर मुझे email ID देना परता है कुछ-कुछ time पर मेरे email ID पर वो link send होती है download की तो इसे वो लोग क्या करते है जो भी particular customer है उसका email ID acquire करते है कहीं पर आपको कोई free service दी जाती है कहीं पर आपको free में को information दी जाती है जैसे कि आप किसी topic पर कोई PBT ढून रहे हो को document file ढून रहे हो अगर आपको download करना है या फिर आपको उसको view करना है properly तो आपको कुछ detail देनी पड़ेगी after providing a satisfied services for example अगर में मेरे customer को को satisfied service provide कर रहा हूँ और उसके बाद feedback के तोर पर में rating स्याफिक comments के बदले में ऐसा करो कि उनको बोलू कि आप email ID fill up करो और means कि वो happy particular service को लेके तो शायद वो email ID fill up कर भी दे तो ऐसे lots more तरीके है जिसके थूँ बहुत सारे से तरीके जिसके थूँ आप email IDs और अपने email user को subscribe कर सकते हो प्लस directly जो user होगा वो directly आपकी website पर आएगा और below जो फूटर के अंदे subscribe की link के वहाँ भी subscribe कर सकते है तो आपको वो portion available करवाना पड़ेगा तो बहुत साई जरीका से आप अपने email subscriber को acquire कर सकते हो उनको आपकी website तकला सकते हो और वो list जब आपके पास आजाए तब आपको अपने business का goal identify करना है कि बहुत सारे से तरीके जिससे आप अपने email subscribers को acquire कर सकते हो जब आपके पास एक list आजाए जब आपके पास एक list of customer आ गये कि जैसे कि आपके पास number of emails आ चुके है तो अब आपको email का goal find out करना पड़ेगा कि what is your purpose to send email और particular email marketing का purpose क्या है क्योंकि देखो अगर आप नई product sell करना चाहते हो और आपने content और सब intention जो था वो remarketing का कर दिया तो आपको उतना result नहीं मिलेगा तो बहुत सारे ऐसे marketing के intention होते है जो email marketing के through target के जाते है इसमें remarketing होता है complete transaction होता है नई products ह होती है sales को increase करना purpose हो सकता है ज्यादा ज्यादा registration बढ़ाने के लिए हम करते हैं फिर customer retention कैसे customer को दुबारा हमारी website पिलाए और कुछ ना कुछ product purchase करने के लिए उसको motivate करें उसको attract करें तो यह सब भी goal में से आपको एक goal identify करना पड़ेगा और उस particular goal को लेके फिर हमें email marketing के campaign क को further proceed करना है अब हमें हमारी audience को समझना पड़ेगा understand your customer segment means कि customer segment words मैंने क्यों use कि क्योंकि customer सिर्फ customer कहूंगा तो customer बहुत सारी areas के हो सकते हैं मैं customer segment की बात कता हूँ कि मुझे अगर remarketing करना है तो मेरा customer segment अलग होगा मुझे नई product को लेके जाना है तो मेरा customer segment अलग होगा मैंन आपने audience की requirement को समझो कि आपका audience क्या चाता है कि आप अपने routines को check करो आप अपने email id पे चाहते हो तो आप कौन से promotional mails होते हैं जिससे attract होते हो जिनको open करते हो तो आपको पता चलेगा कि आपके audience की आपसे expectation क्यू है आप सोचो क्यू वो आपका mail open करेगा और क्यू वो mail open करने के बाद को particular link पे click करके आप तक आएगा जब आप यह सोचोगे तो आप concert मिलेगा वो चीज़ आप provide करो अपने email campaign में तो definitely आप success हो सकते हो now जब आपने customer segment को समझाए for example कौनसी age group male के बीच में जाना है कोई qualify लोगों के बीच में जाना है तो आप यंग्स्टर के बीच में जाओगे तो आपको ज़्यादा emojis या फिर ऐसी funny things use कर नहीं होगी अगर आप कोई aged person के बीच में जा रहे हो तो आपको authenticate और कह सकती ही बहुत ही simple format से जाओ तो शायद आप उनको convince कर पाओगे तो यह आप depends on your customer segment आप choose करो कि आप किस pattern से जाना चाहते हो बट हरे के लिए हम content जो बनाएगे वो अलग अलग हो सकता है जब हमने हमारी customer को समझाए तो उससे मताबिक हमें हमारी content को बनाना पड़ेगा effective अगर हम aged person को emojis वाली concept भेजेगे तो साथ वो impressed ना हो तो यह डैन में रखना है कि हम किस particular customer segment को target करें उसके लिए हमें relevant email content बनान होती और यहां पर भी बताता हो यह मैं बूलू ना वोधी eye catching होना चाहिए बहुत ही effective way में हर चीज़ अब वहां पर present करो जैसे product features से कोई offers देरो deals कोई offer कर देरो use करो ज्यादा-ज्यादा images अगर possible है तो वीडियो links और वीडियो को भी add कर सकते हो testimonials add करो details instruction add करो और सही जगा पर call to action रखो हो सके तो starting में links ज्यादा रखो वहां पर पढ़के ज्यादा तर user click करने के chances होते content को more appealing बनाओ more attractive बनाओ effective और compelling headlines दो जिससे user उसको read करके समझे कहां यह मेरे relevant है मुझे इसको follow करना चाहिए मुझे offers को follow करके उस particular website तक जाना चाहिए तो जब आप इस तरीके से content बनाओगे तो वह आपको email marketing में बहुत help out करेगा जैसे कि मैंने आप पर एक basic example दिया है कि यहां पर मैंने आपको basic example दिया है जैसे कि दो website का example मैं आपको दे रहा हूँ एक website ही जिसमे offers proper call to action और other offers की details, social media और हर वो चीज़ अवले बले है जहापर last में play store application और iPhone application के detail अवले ब format देखो जिसमें details तो वह बले है बट वो मुझे eye catching नहीं लग रही है क्योंकि मिना इसमें कहीं पर image यूज की गई है ना properly कह सकते हैं कि compelling headlines दी गई है जिससे मुझे अंदर जाने में पता चलेगा तो means कि यह तो मैंने simple example ही है बट आप ऐसे identify कर सकते हैं कि आप अपनी inbox में जाओ और देखो कि कौन सा mail आपको attract कर रहा है उस मताबिक आप अपने email की format बनाओ और बैस से बैस result रह सकते हो अब हम जब हमारे customer segment को समझ चुके कि हमारा customer क्या होगा और हमारे पास customer की list आ चुके तो हमें actually email strategies पर focus करना पड़ेगा कि हमें email सही time पर send करना है सही time का मतलब क्या होता है आप मेरे previous video को follow करो मैंने example दिया था कि जब मैं कोई abandonment करके आया हूँ for example मैं customer और मैं कोई transaction आदा चोड़के आया हूँ time पर होगा क्योंकि अगर वही चीज़ दो मेने के बाद send की जाए तो मुझे इतना effective नहीं होगा तो आप समझ सकते हो कि right time पर mail send करने की importance क्या होती है taste the design by sending a taste mail जो भी आप email की design बना रहे हो format बना रहे हो जो हम template चूज करें उसको पहले taste mail send करके check कर लो क्योंकि जब आप large campaign run करें और आप multiple और बहुत सारे mail send करें तो एक साथ जब आप सबको mail send कर दोगे तो अगर कुछ गलती रहागे format में तो गलती सबको जाएगी बड़े आप test mail send करके देख लो कि वो कि इस तरीके से अलग-अलग platform पर दीख रहा है वो mobile responsive है या नहीं है mobile में हर एक चीज़ दीख रहे है कि नहीं दीख रहे हर वो चीज़ पहले test करो एक demo mail send करके जैसे एक hotmail पर करो एक yahoo पर करो gmail पर करो most available जो platforms है जो ज्यादा तर user prefer करते हैं उन पर एक-एक mail send करके testing कर लो फिर अप अपना large campaign run करो तो जिससे आपको आप जो भी investment करो उसका ज़दे-जदे return of investment मिल सकता है अब customer segment understand करने के लिए मैं आपको एक technique अलड़ी ब महां से best एक mail choose करेगे जो हमें समझाएगा कि ज्यादा तर हम क्या चीज़े open करते हैं तो हमारा customer भी वो चीज़ों को like करेगा अब हमें find out करना है कि हमारी website पे ऐसे कितने लोग है जिनकी product in card है मुझे कितने लोगों को purchase करवाना है मुझे कितने लोगों को repeat करना है कितने ल identify करना पड़ेगा कि मेरे customer कौन है जो product in card है वो कितने है purchase वाले कितने repeat वाले कितने और offers वाले कितने है जब मैं यह identify करू फिर particular जो मेरा goal है कि मुझे remarketing करना है मुझे नई product के बार में देना है तो उस मताबिक फिर particular customer segment को मैं particular content से target करू तो मुझे better result मिल सकता है अब lots of campaigns का क्या result आया मैंने previous mail में क्या send किया था हर वो चीज़ याद रखना बहुत मुश्किल हो जाएगा तो मैं आपको प्रिफर्ट करता हूँ आप Excel sheet को follow करो जहां पर इस तरीके से आप point बनाओ मैं आपको zoom करें कर दिखाता हूँ सबसे बेले आपको week of month यानि आप मैने के कौन से week के अंदर particular plan up करें अगर है तो email का topic क्या है honor status subject line उसके बाद email draft link और goal अपका purpose क्या है particular email को send करने का यह यह सभी चीज़ आप जो भी particular customer के group को intention करके करें जैसे कि मैंने आपड data group लिखा है data group का मतलब customer segment मैंने यह segment को एक बार mail send किया उसकी detail दुबारा send किया उसकी detail तीसरी बार अगर ऐसे चौथी पांच भी बार भी है तो आप डाल सकते हो ऐसे हरे group का आप track करो तो आपको previously जो और उसके बाद अगर आप evaluate कर रहे हो जो मैं next वीडियो के जरी आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप email marketing करने के बा मिलना चाहिए वो कितना मिला वो details आप फिलब करो तो आपको success ratio पता चलेगा कि आपका email marketing success जा रहा है कि नहीं जा रहा है तो performance के अंदर आपको क्या करना है आपके open rates को बढ़ाना है ज्यादा ज्यादा लोगों को ऐसे effective compelling headlines दो जिसे वो at least open करने के लिए जाए और जो headings unsubscribe rate को कम करना है क्यों क्योंकि जितने अगर लोग unsubscribe करेगे तो they don't want mail from your side तो यह हमें नहीं बढ़ाने इसको control में रखना है और bounce back email की link पे या फिर inbox में subject पे click करने के बाद उस पहंदर चले गए और वो लोग वापस तूरंत आ जाएगे तो वो आपके लिए drawback है तो आपक यह सबी चीज़ों पर आपको ध्यान रखना होता है आप अपनी email marketing strategies को properly plan करो effective mails बनाओ आप अपनी audience को target करके mail बनाओ और maximum result करो जो main strategies का part था आपको अपनी customer segment को समझना है आपको अपनी audience को समझना है आपको उसमताबी content बनाना है regulus को track करना है जो sheet wise मैंने समझाया और last one performance पर focus करो कि क्या आपका goal है alternative आपको maximum result मिलेगा और email marketing आपको नई success तक ले जाएगा और आपको अच्छे result तक ले जाएगा thank you so much इस वीडियो में हमने देखा planning your email strategy next video में देखेगे introduction of tools and analysis of email marketing